आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। माँ दुर्गा का आशीर्वाद हम सब पर बना रहे और हम पूरी शक्ति से, पूरी ताकत से, पूरी ऊर्जा से अपने कार्य में लगे रहें, अपने काम पे लगे रहें, पूरी मेहनत करते रहें। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं wheatstone bridge, लेकिन आज प्रैक्टिकली उसको देखेंगे। इससे पहले लेक्चर में मैंने आपको थ्योरेटिकली समझाया था, आज उसको प्रैक्टिकली देखने वाले हैं, तो इसलिए हम लैब में आए हैं। तो मैं उसके आपको बैलेंस्ड कंडीशन बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे wheatstone bridge को प्रैक्टिकली सेटअप किया है। मैंने बताया था आपको इससे पहले लेक्चर में कि wheatstone bridge कॉम्बिनेशन है फाइव रेजिस्टर्स का, जिसमें बैटरी आर्म और ब्रिज आर्म अलग-अलग होती है। यहाँ पे बैटरी आर्म ये वाली मैंने बनाई है, ये देखिए बैटरी एलिमिनेटर से कनेक्ट है। ये क्या करता है battery eliminator, it converts alternating current into direct current. यहाँ पे ये ब्रिज आर्म है, ये वाली ब्रिज आर्म में मैंने बजर और एलईडी लगाया है। जब बजर और एलईडी ऑन होंगे मतलब इस आर्म में करंट फ्लो कर रहा है, मतलब ये कैसा wheatstone bridge हो गया, अनबैलेंस्ड। और जब ये बजर और एलईडी ऑफ रहेंगे, एलईडी ग्लो नहीं करेगा, बजर साउंड नहीं देगा, इसका मतलब यहां से करंट फ्लो नहीं कर रहा है और ये कंडीशन हो जाएगी बैलेंस्ड कंडीशन, मतलब ये बैलेंस है। ठीक है, यहां मैं जो रजिस्टर यूज कर रहा हूं ये टेन ओम का है, ये टू ओम का है, ये फाइव ओम, और यहां पे, यहां पे, यहां पे मेरा ये रेजिस्टेंस बॉक्स है, वेरिएबल रेजिस्टेंस जो देगा मुझे, जितना मुझे चाहिए मैं यहां से निकाल लूंगा। ठीक है, ये बॉक्स क्या है सर? तो ये बॉक्स सिंपल ऐसा ही है, इसमें एक रजिस्टर लगा हुआ है, ऐसे सिंपल बॉक्स बना हुआ है और ये रजिस्टर यहाँ पे टेन ओम का, टू ओम का, फाइव ओम का, और ये हो गया वेरिएबल रजिस्टर। ठीक है, यहाँ पे बजर का और एलईडी, ये बजर और एलईडी जो डिवाइस हैं इनका अपना रेजिस्टेंस होगा, तो ये फिफ्थ रजिस्टर हो गया यहाँ पे। ठीक हो गया। अब देखिए ये बैलेंस होने की इसकी कंडीशन क्या होगी, तो R one upon R two equal to R three upon R four, मतलब ये बैलेंस तब होगा, मतलब यहां से करंट फ्लो नहीं करेगा कब, जब ten upon two R one upon R two ये इक्वल हो जाएंगे फाइव अपॉन, ये चाहिए मुझे आर, तो आर किसके इक्वल आ गया, आर आ गया मेरा ten upon ten one ohm. मतलब मुझे अगर ये बैलेंस करना है wheatstone bridge को तो रेजिस्टेंस यहां से कितना देना पड़ेगा मुझे, वन ओम। तो मैंने वन ओम का निकाला हुआ है अभी। ठीक है, मैं यहाँ पे बैटरी एलिमिनेटर ऑन करता हूं अपना, ये देखिए बैलेंस है, बैलेंस है, और ये ना तो बजर साउंड दे रहा है और ना ही एलईडी ग्लो हुआ। अब मैं यहां से इसका रेशियो चेंज कर देता हूं। यहां पे मुझे वन रखना था क्योंकि टेन टू ये फाइव ये फिक्स है, ये फिक्स है कि ये इतना ही होना है, और बैलेंस होने के लिए इसको वन ही होना पड़ेगा। मैंने वन रखा हुआ है, ऑन नहीं हो रहा है, बैलेंस है। ठीक, मैं यहां से इसको ये कर देता हूं अभी अनबैलेंस हो गया, अनबैलेंस हो गया तो एलईडी ग्लो हो गई और बजर साउंड दे रहा है।
टेन प्लस वन इलेवन।
ये एलईडी मल्टी कलर वाली है इसलिए कलर बदल रही है, मल्टी कलर एलईडी है। ठीक है, मैं वापस लगा देता हूं यहां पे टेन वाले को, ये मैंने लगा दिया। ठीक, अब मैं यहां से फाइव थाउजेंड बना देता हूं इसको, मैं फाइव थाउजेंड, फिर ये अनबैलेंस हो जाएगा, यहां से करंट फ्लो करना चाहिए और बजर और एलईडी ऑन होना चाहिए। ये देखिए फिर ऑन हो गया। ठीक, फिर से ये wheatstone bridge बैलेंस कब होगा? जब आर ये वाला वन हो जाए। मैंने वन किया है, करंट फ्लो नहीं कर रहा है, ठीक है, करंट फ्लो नहीं कर रहा है मतलब यहां पे और यहां पे पोटेंशियल सेम होगा। मैं इसको बदल दूं, अब मैं इसको 2000, 5000 कर दे रहा हूं, ये देखिए ये 7000 हो गया। अब ये रेशियो इक्वल नहीं रहा, मतलब ये हो गया अब अनबैलेंस, और यहां से करंट फ्लो कर रहा है, ये दोनों ऑन हो रहे हैं। तो बड़ा सिंपल है wheatstone bridge का प्रैक्टिकल सेटअप और बड़ा इंटरेस्टिंग भी है, इसको ऐसे ही करते रहें। फिर हम नेक्स्ट जो प्रैक्टिकल करेंगे उसमें देखेंगे कि मीटर ब्रिज से, जो कि wheatstone bridge के ही प्रिंसिपल पे बेस्ड है, wheatstone bridge पे बेस्ड है मीटर ब्रिज, उससे अननोन रेजिस्टेंस कैसे निकाल सकते हैं, फिर वो देखेंगे। आज के लिए इनफ है, मेहनत करते रहें। Thank you.